आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फ़ोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
So hello everyone आज हम एक क्वेश्चन करेंगे। इस क्वेश्चन में हमें बोला गया कि हमारे पास एक metallic rod है, ठीक है, जिसकी लेंथ हमें गिवन है वन मीटर्स इसको हमने रिजिडली क्लैम्प कर दिया था बोथ द एंड्स पॉइंट से, ठीक है। अब हमने इस पे longitudinal stationary waves जो है प्रोड्यूस की और हमें मिलता है कि सिक्स antinodes जो है uh, हमें मिलते हैं उस rod पे सिक्स antinodes ऑफ़ डिस्प्लेसमेंट ठीक है अलॉन्ग द rod अब हमें बोला गया कि the amplitude of the antinode यानी जो मैक्सिमम एम्पलीट्यूड होगा, वो हमें गिवन है टू इंटू टेन की पावर माइनस सिक्स मीटर्स अब हमें बताना है कि the equation of the stationary wave की क्या होगी और component of the wave at point zero point one metre from the one end क्या होगी, ठीक है? तो हमें इस क्वेश्चन में दो चीज़ें निकालनी है। एक तो equation of the stationary wave निकालनी है और हमें निकालना है component of waves at the point zero point one metre from one of the end ठीक है? तो इस क्वेश्चन का हम कर लेते हैं। तो लेट सपोज़ ये हमारे पास एक rod है। अब इस पे जो है हमें मिल रहे हैं सिक्स antinodes ठीक है? आप देख सकते हैं यहाँ पे यहाँ पे सिक्स antinodes लिखे हुए तो ये हम बनाए तो ये पहला एंटीनोड ये दूसरा एंटीनोड ये तीसरा एंटीनोड ठीक है? इस तरह से हमारे पास सिक्स antinodes मिलते हैं, ठीक है? तो आप देख सकते हैं अलॉन्ग द लेंथ हमें सिक्स antinodes मिल गए, ठीक है? अब देखिए अगर तो इसकी लेंथ हमें गिवन थी L is equal to one metres तो अगर ये वन वेवलेंथ हो गया, अगर ये लैम्डा हो गया तो ऐसे हमारे पास कितने लैम्डा है? One lambda two lambda three lambda ठीक है? तो आप बोल सकते हो कि थ्री लैम्डा जो है आपकी लेंथ के इक्वल है। तो ये यहाँ से हमारे पास लैम्डा की वैल्यू होगी, ये आ गई एल बाई थ्री और एल हमारा वन मीटर था तो लैम्डा आ गया आपका वन बाई थ्री मीटर्स ठीक है? तो अब हमें निकालना है stationary wave की इक्वेशन तो stationary wave की इक्वेशन जो होती है, वो होती है y y x comma t is equal to maximum displacement जो कि होता है ए ठीक है? ये होता है sine k x into cos omega t plus कुछ फ़ेज़ अगर हो तो फाइव ठीक है? अब अगर हमें चाहिए के तो के जो होता है हमारा, वो होता है ओमेगा बाय वी ठीक है? और फ्रीक्वेंसी की बात करें तो एफ़ होता है आपका वी बाय लैम्डा ठीक है? तो यहाँ से हम, हमें वी निकालना पड़ेगा और वी वी जो होती है होती है velocity of wave on the string या फिर rod तो अगर rod अगर हमारी ये metallic rod है तो हमारी जो वेलोसिटी हो जाएगी वी वो हमें यहाँ से मिलेगी under root Young's modulus by इसका density यानी कि रो ठीक है? तो इसकी जो वेलोसिटी है वो आएगी आपकी अंडर रूट यंग्स मॉडल्स हमें गिवन ही है 7.5 पॉइंट फाइव इंटू टेन की पावर ten upon two five zero zero K G per metre cube ठीक है? तो जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा सेवेंटी फाइव इंटू टेन की power nine upon twenty five into ten की पावर यहाँ पे बचेगा टू तो ये हो जाएगा रूट थर्टी इंटू टेन की पावर थ्री मीटर पर सेकेंड्स तो हमारे पास वेलोसिटी आ चुकी है। तो अगर हम वेलोसिटी के यहाँ पे सब्सटीट्यूट करें तो हमारे पास फ्रीक्वेंसी आ जाएगी, ठीक है? तो हमारी फ्रीक्वेंसी जो है यहाँ से आप देख सकते हो फ्रीक्वेंसी हो जाएगी आपकी रूट थर्टी इंटू टेन की पावर माइन टेन की पावर थ्री ठीक है? और लैम्डा की वैल्यू हमने निकाली थी, ये थी वन बाई थ्री मीटर्स तो यहाँ पे लिख देंगे वन बाई थ्री और अगर हम फ्रीक्वेंसी की बात करें तो फ्रीक्वेंसी जो होती है होती है हमारी ओमेगा बाई टू पाई ठीक है? F is equal to omega by two pi तो इसको यहाँ पे सब्सटीट्यूट करेंगे तो ये हो जाएगा root thirty three root thirty into ten की पावर थ्री तो ऐसे हमारे पास ओमेगा की वैल्यू आ जाएगी, ओमेगा आ जाएगा आपका six pi root thirty into ten की पावर थ्री ठीक है, हमारे पास ओमेगा आ गया है, हम यहाँ से के निकाल सकते हैं, ठीक है। के की अगर हम बात करें तो के आ जाएगा आपका ओमेगा बाई we ठीक है। ओमेगा की वैल्यू है six pi root thirty into ten की पावर थ्री बाई आपका वी जो था वो था रूट थर्टी देख सकते हैं आप यहाँ से रूट थर्टी इंटू टेन की पावर थ्री ठीक है। तो ये कट जाएगा। तो यहाँ से आपके पास के की वैल्यू आ जाएगी के आ जाएगा आपका सिक्स पाई के बराबर, ठीक है। तो आपके पास के आ चुका है, आपके पास ओमेगा आ चुका है तो आप stationary wave की इक्वेशन जो है वो आप लिख सकते हो, यहाँ से सब्सटीट्यूट कर सकते हो। आपके पास ए भी है ए एन ए यानी कि आपका मैक्सिमम एम्पलीट्यूड आप ये देख सकते हैं antinodes का, ये था हमारा, ठीक है। तो आपके पास ए है के है ओमेगा है तो आप यहाँ से आप इक्वेशन लिख सकते हो stationary wave की। तो वो इक्वेशन हो जाएगी आपकी y x comma t is equal to A कितना था आपका? टू इंटू टेन के पावर माइनस सिक्स ठीक है? आप यहाँ से देख सकते हो टू इंटू टेन की पावर माइनस सिक्स मीटर्स यहाँ पे आएगा साइन के एक्स के की वैल्यू हमारी सिक्स पाई तो हो जाएगा six pi x into cos omega t omega था आपका six root thirty pi into ten के power three into t plus phi आपका कोई फ़ेज़ अगर आपका इनिशियल से हो तो। ठीक है? अब इस क्वेश्चन में हमें एक और चीज़ बोलिए कि कंपोनेंट्स ऑफ़ वेव कितने होंगी क्या क्या होगी for x is equal to zero point one metres ठीक है? तो अगर हम कंपोनेंट्स ऑफ़ वेव की बात करें तो अगर ये वाई वाई है हमारा तो यहाँ से आप इसे देख सकते हो, ये कुछ इस तरह होगा टू ए साइन साइन इसे बोल देते हैं अल्फ़ा और ये हो जाएगा कॉस बीटा ठीक है? तो ये आपका जो फॉर्मूला है, इसे आप इस तरह सब्सटीट्यूट कर सकते हो ए कॉमन ले लिया, यहाँ पे बचेगा sine alpha plus beta plus sine alpha minus beta ठीक है? तो आपको कंपोनेंट्स मिल जाएँगे यहाँ से, ठीक है? ये हो जाएगा टू हट जाएगा यहाँ से, यहाँ पे बचेगा A sine Alpha plus beta plus A sine alpha minus beta, ठीक है। तो ये हमने यहाँ पे ट्रिग्नोमेट्री यूज़ की है और इसको एक्सपांड कर दिया। तो ये हमारा पहला कंपोनेंट हो जाएगा, इसका हम कहेंगे y1 और ये हमारा दूसरा कंपोनेंट हो जाएगा, इसको हम कहेंगे y2, ठीक है। तो हमारी जो स्टैंडिंग वेव की इक्वेशन थी ये आपके दो कंपोनेंट्स में ब्रेक हो गई है, ठीक है। और हमें ये y1 और y2 पूछा गया क्वेश्चन में, तो हम x is equal to zero point one के लिए इसे सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। तो y1 अगर हम लिखें y1 x comma t, तो ये हो जाएगा आपका a की वैल्यू अगर देखें तो हमें टू ए की वैल्यू गिवन थी इनिशियली, टू ए की वैल्यू गिवन थी वो थी टू इंटू, हम देख सकते हैं ऐसे टू ए की वैल्यू हमें गिवन थी टू इंटू टेन की पावर माइनस सिक्स, तो ए के ए कितना हो जाएगा आपका टेन की पावर वन इंटू टेन की पावर माइनस सिक्स, ठीक है। क्योंकि हमने यहाँ पे टू ए की वैल्यू सब्सटीट्यूट की थी, हमें ए की वैल्यू चाहिए, ठीक है। तो ये हो जाएगा वन इंटू टेन की power minus six sine alpha plus beta, alpha कितना था आपका six pi x plus beta कितना है आपका six root thirty pi into ten की power three t plus five, इसे हम कहते थे, अगर हम कंपोनेंट वन की बात करते हैं तो इसे हम फाइव वन ले लेते हैं, ठीक है। और वाई टू की अगर हम बात करें तो हो जाएगा x comma x comma t should be equal to, फिर से ए हम यहाँ पे रखेंगे, ये रहेगा वन इंटू टेन के पावर माइनस सिक्स, यह हो जाएगा sine alpha minus beta, alpha था हमारा six pi x minus six root thirty pi into ten के पावर थ्री टी माइनस, इसे हम कुछ दूसरा फेस कह देते हैं इनिशियल, इसे कह देंगे फाइव टू, ठीक है। तो जब हम यहाँ पे एक्स की वैल्यू रखेंगे 0.1 मीटर्स, तो हमारे जो कंपोनेंट्स आ जाएंगे, वाई वन आएगा हमारा, यहाँ पे आएगा 0.1 कॉमा टी, ये हो जाएगा वन इंटू टेन की power minus six sine zero point one रखेंगे तो ये हो जाएगा six pi by ten plus six root thirty pi into ten की power three t plus five one, ठीक है। और वाई टू की अगर हम बात करें तो वाई टू आ जाएगा आपका ज़ीरो पॉइंट वन एक्स रख दिया हमने, तो ये हो जाएगा वन इंटू टेन के पावर माइनस सिक्स साइन, यहाँ पे ज़ीरो पॉइंट वन रखेंगे तो ये हो जाएगा six pi by ten minus six root thirty pi into ten के पावर थ्री टी माइनस कोई फेस हम फाइव टू ले लेते हैं, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में हमें पूछा गया था स्टैंडिंग वेव की इक्वेशन, ठीक है। तो यहाँ से हमने स्टैंडिंग वेव की इक्वेशन फाइंड कर ली और फिर हमें पूछा गया था component at x is equal to zero point one, तो हमने दोनों कंपोनेंट फाइंड आउट कर लिया, ठीक है। तो I hope आप सबकी वीडियो समझ आई होगी and thank you for choosing Doubtnut.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।